नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news24। आपको बता दें कि Chirag पासवान के ही संसदीय क्षेत्र में जहां Chirag पासवान का काफी नाम चलता था, वहीं पे यादव का बड़ा आतंक देखने को मिल गया था। हालांकि एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, Chirag पासवान के ही सांसदों में से एक यानी वीणा देवी के संसदीय क्षेत्र से अब और भी बड़ी खबर सामने आ रही है। जी हां, आपने हाजीपुर तो सुना ही होगा, लेकिन अब उससे भी बड़ा वीणा देवी के संसदीय क्षेत्र से खबर जो सामने आ रही है, कहीं ना कहीं पूरे बिहार को झंझोर कर रख देती है। आज हमारे साथ दो सहयोगी मौजूद है, विकास और मधुबाला। विकास, क्या मामला है?
देखिए, घटना के बारे में हम जिक्र करें उससे पहले हम ये आपको बता दें कि जिस तरीके से हाजीपुर में यादवों के द्वारा पासवान बस्ती पर टूटा गया था, तो सेम वैसा ही घटना जो है वो पारू में भी निकलकर सामने आ रहा है।
जी। जी। जी।
वहां भी यादव समाज के द्वारा एक दलित के परिवार पर टूटते हैं, आधी रात को उसके घर में घुसते हैं, चौदह वर्षीय बच्ची का किडनैपिंग होता है, उसके साथ गैंगरेप होता है। अब देखिए मामला कहाँ से शुरुआत होता है।
जी।
चौदह वर्षीय बच्ची से प्यार हो जाता है पैंतालीस साल के लड़के को, और वो उस परिवार पर लगातार दबाव बनाने लगता है शादी का। लेकिन बच्ची भविष्य बनाना चाहती थी, बच्ची पढ़ाई करना चाहती थी, बच्ची के माता-पिता इस शादी के लिए तैयार नहीं होते हैं।
जी। जी, बिल्कुल।
उसके बाद जो लड़का है, राय जी जो हैं, मैं यादव जी का ही जिक्र कर रहा हूं फिर से एक बार, लोग काफ़ी ज़्यादा बोलेंगे कि हम यादवों को टारगेट करते हैं, लेकिन जब वो ऐसा घटना यादवों के द्वारा ही किया जाता है तो यादव ही टारगेट होंगे सीधा-सीधा।
जी। बिल्कुल।
तो देखिए, यादव जी द्वारा क्या किया जाता है कि उस बच्ची के घर में आधी रात को पाँच छः लोग घुसते हैं, घुसने के बाद में बच्ची को किडनैप किया जाता है। गरीब फैमिली है, टाटी मरई का जो घर होता है वो होता है, तो उसमें बहुत सारे रास्ते होते हैं इधर उधर से जाने के लिए, आ, तो कहीं से भी घुस जाते हैं।
जी, विकास। जी। जी।
फिर उस लड़की को खेत में लेके जाते हैं और उसके बाद में उस लड़की के साथ में गैंग रेप होता है। चौदह साल की छोटी बच्ची के साथ में गैंग रेप करने के बाद उसे दर्दनाक मौत देते हैं। मौत भी ऐसा कि अगर आप उसका डेड बॉडी को देखेंगे तो पूरा रोंगटे आपके शरीर के खड़े हो जाएंगे।
जी।
चाकुओं से उसके प्राइवेट पार्ट तक को काट दिया जाता है और उसके बाद में उसका गला रेत कर हत्या कर दी जाती है।
जी।
यानी कि इतना दर्दनाक, आप कह रहे हैं कि हम उससे प्यार करते हैं और प्यार जब पूरा नहीं हुआ तो आप इस तरीके से उसे मौत दे देंगे। ये प्यार नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ हवस था जिसका शिकार वो लड़की हुई।
हवानियत थी, जी।
लेकिन आखिरकार Chirag पासवान के ही संसदीय क्षेत्र में या Chirag पासवान की पार्टी जो है उन्हीं के संसदीय क्षेत्र में ऐसी घटनाएं क्यों निकलकर सामने आ रही है, बड़ा सवाल ये उठ जाता है।
क्यों निकल कर सामने आई है? जी।
तो क्या Chirag पासवान को बदनाम करने के लिए या Chirag पासवान की पार्टी को बदनाम करने के लिए ये षड्यंत्र तो नहीं रचा जा रहा है?
जी।
और Chirag पासवान पे डायरेक्ट उंगली उठे, इसके लिए तो ये सब कुछ नहीं किया जा रहा है। अब देखिए, मामला गंभीर है, पुलिस जांच कर रही है। नीतीश कुमार की पार्टी से भी जब हमने बात किया वहां के प्रवक्ताओं से, तो उन्होंने कहा कि 15 अगस्त के बाद हम 16 अगस्त को वहां पर जाएंगे। कांग्रेस पहले ही जा चुकी है, यानी कि कांग्रेस जाकर नीपा पोती करने से नहीं होगा। आपका सरकार है, आप कहते हैं कि लालू यादव मतलब पूरा यादव, तो जब यादव ये घटना अंजाम दे रहे थे तो सीधा सीधा महागठबंधन पर उंगली उठेगा कि लालू यादव मतलब पूरे यादव होते हैं, तो यादव समाज को रोकेगा कौन?
जी। बिल्कुल।
आप ही के ना है भाई वोटर, हम तो यही कहेंगे आप ही के वोटर है, आप ही के लोग हैं, जाइए ना भाई, रोकिए ना।
जी जी जी।
आखिरकार क्यों उन्हें इतना बढ़ावा दे रहे हैं, क्यों उन्हें श्रेय दे रहे हैं कि वो किसी के घर में घुसे, किसी के घर में घुसने के बाद बहू बेटियों के साथ ये सब चीज़ें करे और सीधा सीधा Chirag पासवान पर उंगली उठ रहे हैं।
जी।
Chirag पासवान को बदनाम करने की कोशिश है ये, या कुछ और षड्यंत्र Chirag पासवान और उनकी पार्टी के लिए रची जा रही है, इसका भी खुलासा होगा।
जी मधुबाला, एक तरफ इंसान के रूप में ऐसी हैवानियत की खबरें जब सामने आती है तो कहीं ना कहीं देश भी से डगमगा जाता है।
जी।
उस छोटी बच्ची के साथ, नादान लड़की के साथ जो कुछ भी हुआ, आप क्या कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, मुझे तो बोलने में भी थोड़ी अजीब लग रही है कि ये आज के ही मामले नहीं है सिर्फ कि एक ही लड़की इस चीज़ की शिकार हुई है।
जी। बिल्कुल मधुबाला।
आज से पहले कितनी सारी लड़की इस चीज़ की शिकार हुई है, लेकिन फिर भी कुछ भी आज हुआ, कल कैंडल मार्च निकलेगा, परसों सारा बात खत्म हो जाता है।
जी।
लेकिन हम ये जवाब जानना चाहते हैं, ये हम लोगों से पूछना चाहते हैं कि एक दिन आप कैंडल मार्च निकाल करके, आवाज़ उठा करके कितनी लड़कियों को इंसाफ दिला पाए हैं?
जी। बिल्कुल।
कितनी लड़की, कितने माँ बाप की बेटी, कितने भाई की बहन इस तरीके का घटना हुआ है।
जी।
हम सिर्फ बिहार का ही बात नहीं कर सकते, पूरे देश में लड़कियां सेफ नहीं है, महिलाएं भी सेफ नहीं है, छोटी बच्चियां भी सेफ नहीं है।
जी।
ये जो बच्ची है ग्यारह साल, चौदह साल की, माफ़ कीजिएगा, चौदह साल की बच्ची है जिसके साथ इस तरीके का घटना हुआ है। आखिर क्या ऐसा हो जाता है? इंसान आखिर इंसान हैवान क्यों बन रहा है? आखिर हैवान बन रहा है तो उस पर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है? उसे डराया क्यों नहीं जा रहा है? एक बार अगर सरकार ऐसा देगा कि इसको फांसी दे दिया जाए, सीधा फांसी, क्योंकि इस चीज को माफ करने लायक है ही नहीं। ये जो खबरें सामने आ रही है, मैं कैसे मैं बोलूं, मुझे बोलने में भी थोड़ा अजीब लग रहा है कि कितना ज़्यादा हो गया है बिहार में, पूरे देश में, कि लोग आए दिन किसी के साथ भी कुछ भी कर रहे हैं और सरकार सिर्फ तमाशा देख रही है।
जी।
कब तक ऐसे चलेगा? कब तक लड़कियां घर में पैक रहेंगी? पहले के ज़माने में ऐसा होता था कि लड़कियां घर से नहीं निकलती थी, माँ बाप भी बहुत जल्दी एज हुआ नहीं हुआ बाल विवाह करके निपट लिए। लेकिन आजकल लड़की अपने पैर पे खड़ा होना चाहती है, वो भी अपना इंडिपेंडेंट होना चाहती है।
इंडिपेंडेंट होना चाहती है। जी।
जी मैं वही बात कह रही हूँ, लड़की को भी हक मिलना चाहिए कि वो भी अपने पैर पे खड़ी हो, माँ बाप को इतना शिक्षा देना चाहिए। यही नीतीश कुमार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का भी लाते हैं और जिक्र करते रहते हैं, और वही बेटी घर से बाहर निकलती है तो वो अनसेफ महसूस कर रही है।
जिक्र करते रहते हैं, जी।
तो कैसे चलेगा बिहार, कैसे चलेगा पूरा देश?
जी।
देखिए ये जो लड़की के साथ जो ये घटना हुआ है, चौदह साल की ये बच्ची का आखिर क्या गुनाह था, आखिर इसका क्या ऐसा था जो इसके साथ इस तरीके का घटना हो जाता है, जो कि बड़ा ही शर्मनाक है, मुझे बोलते हुए भी शर्म आ रही है। दूसरी बात ये हो जाती है कि आज का ही ये घटना को नहीं, बहुत पहले से ये घटना घटते आ रही है, बहुत लोगों के साथ इस तरीके का काम हुआ है।
जी।
तो जब तक इस पे सख्त कार्रवाई नहीं की जाएगी तब तक आज कोई, कल कोई, परसों कोई, किसी के साथ भी कुछ भी हो सकता है, कोई भी सेफ महसूस नहीं करने वाला है। देखिए लड़की अपने पैर पे खड़ी हो रही है आज के डेट में, तो सबसे बेस्ट ये है, क्योंकि लड़की किसी के अंडर में अब नहीं जीना चाहती है, वो भी ज़िंदगी अपना जीना चाहती है, किसी के कैद में वो नहीं रहना चाहती है।
जी।
लेकिन कैद में नहीं रहने का मतलब इस तरीके का घटना आता है सामने, ये बड़ी बात हो जाती है और इस पर अब सरकार को कार्रवाई करनी पड़ेगी।
जी मधुबाला। मधुबाला, हालांकि जो हालांकि जो घटनाएं सामने आ रही है, जैसा कि चिराग पासवान बिहार में काफ़ी उनका नाम था, काफ़ी चर्चे में रहे हैं चिराग पासवान, लेकिन उन्हीं के संसदीय क्षेत्र वीणा देवी के क्षेत्र से इस तरह के मामले सामने आ रही है।
दूसरी बात, हम्म
इससे पहले भी चिराग पासवान के संसदीय क्षेत्र से यादव का आतंक देखने को मिला था, तो कहीं ना कहीं यादव समाज जो है काफ़ी ज़्यादा आतंकी फैला रहे हैं हमारे देश में।
देखिए आतंकी क्यों फैला रहे यादव समाज, वो भी साफ शब्दों में स्पष्ट हो जाता है। मैं चिराग पासवान के नाम इसलिए ले रही हूँ, आपने जैसा कि बोला कि चिराग पासवान का संसदीय क्षेत्र, चिराग पासवान आज बने हैं सांसद, चिराग पासवान के पहले भी वहां से सांसद बन के उभरे हुए हैं।
जी। जी। जी।
लेकिन सवाल यहाँ पे अब क्यों खड़ा हो रहा है, क्योंकि सीधा सीधा चिराग पासवान को बदनाम किया जा रहा है कि चिराग पासवान पे साजिश रचा जा रहा है।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
मैंने पहले भी वीडियोज में कहा था, जो हाजीपुर वाला जो घटना हुआ था यादवों और पासवानों के बीच में जो हाँ हिंसक झड़प हुई थी, तो उसको लेकर के भी मैंने कहा था कि पासवान समाज को, यानी कि चिराग पासवान को भड़का, मीन्स कि लोगों को, जनता को भड़का रहे हैं ये लोग कि चिराग पासवान कुछ नहीं कर रहे हैं, हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं।
जी। पासवानों के बीच जो झड़प थी, जी। जी।
और दूसरी बात ये हो जाती है कि ये भी चिराग पासवान के संसदीय क्षेत्र की ही बात हो जाती है। तो देखिए संसदीय क्षेत्र का बात ये मतलब नहीं होता है कि इसमें चिराग पासवान कुछ नहीं कर रहे हैं, चिराग पासवान से जितना कुछ हो रहा है वो कर रहे हैं, लेकिन अब आपको बदनाम करने के लिए लोग पीछे पड़ जाएंगे तो आप चाह के भी कुछ नहीं कर सकती हैं।
जी।
जिस तरीके से ये बेचारी बच्ची का ना कोई गुनाह था ना कुछ था, ना ये कुछ हंसती खेलती लड़की चौदह साल की, और वो शिकार हो गई दरिंदता। देखिए किस तरीके से लोग दरिंदगी फैला रहे हैं, किस तरीके से घटना को अंजाम दे रहे हैं।
जी। जी मधुबाला।
इन्हें तो जेल भेज देना चाहिए, इन्हें तो सख्त कार्रवाई करके इन्हें तो फांसी की सजा दे देनी चाहिए, इन्हें तो जीने नहीं देना चाहिए। किसी की बेटी पे इनका कोई हक नहीं है कि जबरदस्ती शादी कर लेंगे, जबरदस्ती। ये कोई शादी का इरादा नहीं होता है कि बड़े एज का इंसान को चौदह साल की लड़की से प्यार हो जाता है।
जी बिल्कुल।
ये कहीं से भी उचित नहीं है, ये बहुत गलत बात हो जाता है।
जी विकास, एक तरफ इस तरह के जब मामले सामने आते हैं, हालांकि Chirag पासवान का नाम इसलिए आ रहा है कि कुछ दिन पहले ही उनके ही संसदीय क्षेत्र में यादव का आतंक देखने को मिला था और फिर से देख लीजिए कि वीणा देवी के क्षेत्र से जो मामले सामने आए हैं, कहीं ना कहीं इसमें Chirag पासवान का नाम तो सामने आएगा कि आखिर कोई साजिश तो नहीं यादवों का कि Chirag पासवान के नाम को खराब किया जाए। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, यादव बौखलाए हुए हैं, क्यों यादवों को ये पता है कि अगर उन्हें की सरकार न बनने का कारण Chirag पासवान है।
जी बिल्कुल। पासवान रहे,
Chirag पासवान ऐसे हैं मोदी के हनुमान कि वो कहीं भी अगर उतर जाते हैं तो वहाँ का रुख पलट देते हैं।
बिल्कुल, उनके जय जयकार लगने लगते हैं।
और यही का और यही कारण है कि सामने 2025 का भी चुनाव है, तो उससे पहले Chirag पासवान को, Chirag पासवान की पार्टी को इतना बदनाम कर दिया जाए, इतना उनके संसदीय क्षेत्र में घटनाएं निकल कर सामने आए ताकि इन पर कोई भरोसा ही न करे।
जी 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 बिल्कुल।
लोग सीधा सीधा ये कहने लगे कि भाई ये वही Chirag पासवान है जो अपना संसदीय क्षेत्र नहीं संभाल सकता, इनके सांसद अपना संसदीय क्षेत्र नहीं संभाल सकते, जो अपनी जनता को नहीं बचा सकते, वो देश क्या संभालेंगे, वो बिहार क्या संभालेंगे।
जी। जो अपनी जनता को नहीं बचा सके। जी बिल्कुल। बिल्कुल।
अब देखिए, हाजीपुर की जिक्र हम कर ले। हाजीपुर में एक अपराधी की गिरफ्तारी होती है, फिर वो छूट जाता है और अब तक कोई गिरफ्तारी नहीं।
जी। जी।
आ, पारू में जो इस बच्ची के साथ हुआ, चौदह साल की बच्ची के साथ, जिस पर अभी हम चर्चा कर रहे हैं, वहां अब तक एक भी गिरफ्तारी नहीं। घटना हुआ ग्यारह तारीख को, ग्यारह तारीख का घटना है, एक व्यक्ति का नाम थाने में दिया गया है, पांच अज्ञात व्यक्ति हैं, लेकिन पुलिस के हाथ अब तक खाली है।
जी विकास,
पुलिस क्या कह रही है कि हम एसआईटी टीम का गठन कर लिए हैं, जांच चल रहा है। अरे जांच चलने से नहीं होगा, गिरफ्तारी से होगा, कार्रवाई से होगा।
बिल्कुल, इस पे कार्रवाई करनी चाहिए, बिल्कुल।
आपकी जांच तो सालों साल चलती रहेगी, लेकिन जो पीड़ित परिवार है उन्हें न्याय कब मिलेगा? अपराधी अभी भी खुलेआम घूम रहे हैं।
विकास, मैं अभी जिक्र करना चाहूंगी, हालांकि कोलकाता में भी एक ऐसे दरिंदगी की मामले सामने आए, लेकिन वहां की देख लीजिए ममता बनर्जी काफी ज्यादा एक्टिव है। वो तो चैलेंज करिए प्रशासन को कि जब तक उसके जो गुनहगार है वो सामने ना आ जाए तब तक मैं अपने पद पर नहीं बैठूंगी, ऐसा उन्होंने दावा किया है और यहाँ तक कि प्रशासन को ताड़ित करिए।
जी।
लेकिन बिहार में ऐसा क्यों कि यहाँ के प्रशासन भी चुप्पी अभी तक साधी हुई है? जी
देखिए, ममता बनर्जी जो है वो सख्त एक्शन के लिए जानी जाती हैं।
जी बिल्कुल।
भले उनके संसदीय उनके जो वेस्ट बंगाल है कुछ भी घटना घटे हम उस पर जिक्र नहीं करेंगे, लेकिन हमारे हमारे जो सीएम है वो कुर्सी कुमार के लिए जाने जाते हैं।
जी बिल्कुल। जी।
वो ये दावा नहीं कर सकते, उनकी पार्टी ये दावा नहीं कर सकती है कि बिहार में जो अभी अपराध बढ़ रहे हैं जब तक कंट्रोल नहीं होंगे तब तक नीतीश कुमार कुर्सी पर नहीं बैठेंगे, ऐसा दावा नहीं कर सकते हैं।
जी। जी।
उन्हें कुर्सी से प्यार है, जनता से प्यार हो या ना हो।
जी।
नीतीश कुमार भले ये कह देते हैं कि नीतीश कुमार सबके हैं, लेकिन वो सबके होने से पहले सबसे पहले वो कुर्सी के हैं, ये सबसे सबको पता है।
अपनी कुर्सी के होंगे।
अब नीतीश कुमार अगर है हिम्मत उनकी पार्टी में। तो ठीक है, आके कह दे कि बिहार में अपराध बढ़ रहे हैं, जब तक अपराध को हम कम नहीं कर लेंगे नीतीश कुमार जी सीएम के कुर्सी पर नहीं बैठेंगे, प्रशासन को हम टाइट करेंगे।
जी, कम से कम प्रशासन को टाइट करे वो। जी।
लेकिन कल बीजेपी नेताओं का ही बयान निकलकर सामने आया। बीजेपी प्रवक्ता से जब हमने आ, सवाल किया कि बिहार में बढ़ते अपराध को लेकर जिस तरीके से वहाँ घटना निकलकर सामने आया है, बच्ची का मामला आ रहा है सामने, उसमें क्या कहेंगे, तो वो क्या कह रहे हैं, हम तेजस्वी यादव जी से गुहार लगा रहे हैं कि वो अपने आ, जो ये पाले हुए गुर्के हैं उन्हें रोक ले।
जी।
अरे वो आप उनसे क्यों गुहार लगा रहे हैं भाई?
बिल्कुल बिल्कुल।
आपका प्रशासन है, आपका पुलिस है, सीएम कुर्सी आपका है, आप सीधा सीधा नकेल कसिए ना अपराधियों पर।
जी।
तो आप तो तेजस्वी जी के पैर पर जाके गिर गए कि हम उन्हें कह रहे हैं कि वो अपने अपराधियों को रोक ले। तो भाई आपको जनता वोट क्यों करे
जब प्रशासन ही टाइट नहीं तो और अत्याचारों को बढ़ा रहे हैं आप।
जब प्रशासन ही टाइट नहीं? देखिए नीतीश कुमार जो है वो सख्त एक्शन के लिए तो जाने जाते हैं, लेकिन अब पता नहीं क्या हुआ है नीतीश कुमार को कि नीतीश कुमार जो है वो सुस्त हो गए हैं, और जितना सुस्त नीतीश कुमार हुए हैं उससे दुगना सुस्त उनकी पुलिस हो गई है।
जी। जी।
और यही कारण है कि जो अपराधी हैं वो मस्त हो गए हैं।
जी।
अपराधी खुलेआम घटना को अंजाम दे रहे हैं, भाग जा रहे हैं, क्योंकि अपराधियों को पता है कि हम पचास का स्पीड में भागेंगे तो जो पुलिस है वो हमें पच्चीस का स्पीड में पकड़ने के लिए दौड़ेगी, हम तक कभी नहीं पहुंच सकती है।
जी। बिल्कुल।
और यही कारण है कि देखिए ग्यारह तारीख का जो घटना घटा है, अब तक वहां पर गिरफ्तारी नहीं हुई है।
जी।
आज पंद्रह अगस्त हो गया, लेकिन चार दिन बीत गए ना भाई, चार दिन में आप एक अपराधी को गिरफ्तार नहीं कर सके।
बिल्कुल।
हाँ, आखिरकार वो जमीन में छुप गया कि आसमान में चला गया कि आपको अपराधी मिल नहीं रहा है।
जी जी।
इतना बड़ा घटना घट गया, उसके बाद आप कह रहे हैं कि एसआईटी टीम जांच कर रही है। अरे जांच कर रही है तो उस जांच में कहां तक अपराधी भागा ये भी बताइए ना भाई। हाँ, तो जांच चल रहा है, देखिए कब निकल कर सामने आता है, अपराधी कब सामने आता है।
और इसे लेकर जब जनता जमीन पर उतर जाती है तब नीतीश बाबू अपने प्रशासन से लाठियां चलवा देते हैं। ऐसे ही सरकार चला रहे हैं नीतीश बाबू।
देखिए अब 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 अगर इस मामले को लेकर कोई सड़क पर उतर जाए कि बिहार में अपराध बढ़ रहे हैं, जैसे कुछ दिन पहले कांग्रेस ही उतरी थी कि बिहार में अपराध बढ़ रहे हैं, नकेल कसा जाए अपराध पर, जमकर लाठी चला, सड़क पर भगा भगा के कांग्रेस कार्यकर्ताओं को मारा गया, भीम आर्मी को मारा गया कि हमारे बिहार के लिए तुम ऐसा कैसे कह सकते हो कि अपराध बढ़ रहे हैं।
जी। जी। जी जी। जी। बिल्कुल। जी। जी। जी जी जी।
अरे बढ़ रहे हैं तो मानिए भाई कि बढ़ रहे हैं, अपराध रात दिन हो रहा है और आपकी पुलिस रात दिन सो रही है।
बिल्कुल। जी।
ये मान लीजिए आपके बिहार में इस वक्त बढ़ता अपराध है और नीतीश कुमार है। अब देखने वाली बात होगी कि वही नीतीश कुमार बढ़ते अपराध को कैसे रोकते हैं और इतना जो दर्दनाक घटना हुआ है उस घटना का अपराधी कब लाल घर के अंदर होता है।
जी। जी मधुबाला, एक तरफ देख लीजिए कि जो नीतीश बाबू है वो प्रशासन को ताड़ित कर देते हैं जब ऐसा कुछ मामले आते हैं।
जी।
देखिए अभी बीपीएससी के छात्र उतरे, उन पर लाठियां चलवा दी, लेकिन जो मेन खबरें सामने आ रही है, जो मेन मुद्दे हैं, उन पर नीतीश बाबू ध्यान नहीं दे रहे। अभी प्रशासन को टाइट करने की जरूरत थी पर इस पर चुप्पी साध रहे। क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, मैं तो यही कह रही हूँ, मैं तो बार बार यही चीज़ कह रही हूँ कि पहले तो अभी अभी आरती को अभी दूर करते हैं, क्योंकि अभी जो ये घटना जो सामने आया है, पहले हम इस पे डिस्कशन करते हैं कि आखिर आज की ये सिर्फ ये चौदह साल की ही बच्ची नहीं है, कितनी बच्चियां ऐसी ऐसी शिकार हुई हैं जिन्हें जला दिया जाता है, एसिड फेंक दिया जाता है, मार दिया जाता है।
जी मधुबाला। जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो आखिर कब तक सरकार से जनता यही जानना चाहती है कि आखिर इस तरीके का अपराध कब तक बढ़ेगा, यहाँ तक कि कब रोकथाम लगेगी।
कब रोकथाम लगेगी? जी।
पहले कहते थे लोग, विपक्ष के नेता जो हैं तेजस्वी यादव, उनके पिताजी पर आरोप लगाया जाता, लालू प्रसाद यादव पर, कि जंगल राज चलता था।
जी।
अब क्या चल रहा है? आए दिन अपराध के मामले, आए दिन घटना के मामले, आए दिन लड़कियों के मामले, लगातार हम लोग जिक्र करते हैं, लगातार खबरें आती है, लेकिन दो दिन का हुआ, दो दिन होता है कि पुलिस छानबीन कर रही है, जांच कर रही है, तीसरे दिन मामला रफा दफा हो जाता है।
जी। जी।
उनके फैमिली को शायद कुछ पैसे दे दिए जाते होंगे कि मुंह बंद कर ले, यही मामला हो सकता है। क्योंकि जब तक सरकार डटेगी नहीं, जब तक सरकार फैसला नहीं करेगी, जब तक सरकार इस पर लिखित जानकारी नहीं लेगी, तब तक ऐसा ही दशा होने वाला है, कभी नहीं सुधरने वाला।
जी।
मेरा यही कहना है।
जी। तो जैसा कि अभी आपने हमारे दोनों सहयोगियों को सुना, हालांकि जिस तरह से बिहार में अभी अपराध बढ़ रहे हैं, इस दौरान एक बच्ची की जान ली जाती है, उनके साथ यौन शोषण किया जाता है, फिर भी सरकार अभी तक चुप बैठी है और एक भी दोषी को जेल के पीछे नहीं डाला है। ये किस तरह की सरकार है, इस पे उंगलियां उठेगी ही। हालांकि जब उंगलियां उठाई जाती है तो नीतीश बाबू को बुरा लग जाता है कि हमारे बिहार के बारे में अपराध को लेकर कह रहे हैं। हालांकि जिस तरह से वो आंखें बंद किए हैं, उन्हें अपराध को जल्द से खत्म करना चाहिए बिहार में, और ऐसे तमाम खबरों पर रोकथाम लगानी चाहिए उन्हें कि बिहार में इस तरह की मामले सामने ना आए, इससे कहीं ना कहीं हमारा समाज भी प्रभावित होता है। नीतीश बाबू को ये बात समझनी होगी। तब तक के लिए इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news24 पर। धन्यवाद।